आइए इस वीडियो में जानते हैं डिफरेंस इन दो confusing words के बीच में, complement और compliment. अंतर है केवल ई और आई का। तो एक लिखा जाता है C O M P L E M E N T और एक लिखा जाता है C O M P L I M E N T. इन दोनों वर्ड्स में डिफरेंस क्या है, इसको कैसे यूज़ करते हैं, और आपको चार सेंटेंसेस देखने को मिलेंगे जहां आप सही से इसको इस्तेमाल कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं। complement और compliment, इनको मोस्टली प्रॉब्लम आती है जब हम लिखते हैं, क्योंकि बोलने में दोनों एक जैसे हैं। तो जब हम लिखते हैं तो कहीं जहां एक लिखना होता है वहां मैंने कई लोगों को दूसरा लिखते हुए देखा है। ये प्रॉब्लम आपके साथ ना है, इसके लिए क्या किया जाए उसकी कुछ ट्रिक्स भी देखेंगे, कैसे याद रखा जाए कौन सा वाला कौन सा है। Complement with E stands for जब कोई चीज़ किसी को कंप्लीट करे या इन्हांस करे, कंप्लीट करे या इन्हांस करे, मतलब किसी चीज़ को बढ़ाए। देखेंगे हम लोग सेंटेंसेस में। complement है जब कोई किसी को प्रेज करे, तारीफ करी जाए, किसी की बड़ाई करी जाए, प्रेज और एडमिरेशन, किसी को एडमायर किया जाए। तो आइए देखते हैं sentences. The curtains blank the colour of the walls. अब यहां पे हो क्या रहा है, हम पर्दों की बात कर रहे हैं और दीवारों के कलर्स की बात कर रहे हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि जो कलर हैं वॉल के, कर्टन जो है उसको complement कर रहा है, उसको बढ़ा रहा है या कंप्लीट कर रहा है। तो यहाँ कर्टन ऑब्वियसली तारीफ तो करेगा नहीं, तो कर्टन्स complement यहाँ पे आएगा ई वाला, ठीक है, क्योंकि ये कंप्लीट कर रहा है, लुक को कंप्लीट कर रहा है, पूरे लुक को एक बढ़ाए बढ़ा रहा है, अच्छा कर अच्छा बना रहा है, वॉल के कलर्स को अच्छे से complement कर रहा है, अच्छे से कंप्लीट कर रहा है और इन्हेंस कर रहा है। She received many blank on her dress. अब she received many compliments. कौन सा compliment? Compliments on her dress, ये वाला। तारीफ हुई उनकी, जो भी ड्रेस पहन के गई थी, बहुत तारीफ हुई उनकी, बहुत बड़ाई मिली उन्हें ड्रेस पे। तो यहाँ कॉम्प्लीमेंट्स, ये अधिकतर नाउन की तरह से यूज हो रहा है, आप देख सकते हैं नाउन की तरह कैसे यहाँ इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पे इसका इस्तेमाल वर्ब की तरह से हुआ है complement का। तो ये नाउन की तरह से भी चलते हैं और वर्ब की तरीके से भी चलते हैं। Your kindness is always worthy of a compliment. कौन सा complement? बड़ाई के काबिल है आपकी जो काइंडनेस है, आपके, आप जितने जो दयालु हैं इतने, इट इज़ ऑलवेज, हमेशा बड़ाई के काबिल है, always worthy of a compliment, ठीक है, आए वाला। The new software will blank the existing tools in the system. New software will complement, obviously कौन सा complement?
जो हमने न्यू सॉफ्टवेयर लिया है वो एग्जिस्टिंग जो सिस्टम थे, हमारे एग्जिस्टिंग टूल्स थे हमारे सिस्टम में, उनको और इन्हांस करेगा, उनकी इफेक्टिवनेस और बढ़ाएगा, तो उनको और कंप्लीट करेगा। तो डिफरेंस बहुत ईजी है समझना। एक है तारीफ आई वाला, तो आई वाला जो है उसको आप प्रेज से अगर याद रखें, प्रेज में भी आई आता है, हालांकि ई भी आता है, लेकिन praise of an individual, praise individual, इससे आप compliment आई वाला याद रखें। ये याद रखना बहुत आसान है क्योंकि अगर आप इसमें देखें इसकी स्टार्टिंग ही हो रही है ऑलमोस्ट कंप्लीट से, तो C O M P L E तो आ ही रहा है, बस टी ई जोड़ देंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये कंप्लीट वाले हैं जहाँ पे ई लगा है, और ये हैं बड़ाई वाले, एडमिरेशन वाले, एडमायर करने वाले। तो इन दो वर्ड्स में आपको कोई अभी भी डाउट हो या और भी किसी टॉपिक पे आपको कोई डाउट हो, मुझसे कुछ सलाह मशवरा चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइए। Uh, I hope this discussion will help you in knowing the difference between these two confusing words. I hope it helps. Take care.